Manju Verma, सह आचार्य, राजकीय कला महाविद्यालय, सीकर। आज के अध्ययन का विषय है चोल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था। चोल राज्य की आय का मुख्य साधन भूमि कर था। भूमि कर नगद या उपज के अंश के रूप में जमा किया जाता था। सामान्यतः उपजाऊ भूमि का एक बटा चार या अधिक से अधिक एक बटा तीन और कम उपजाऊ भूमि की उपज का एक बटा छः या एक बटा पाँच हिस्सा भूमि कर के रूप में लिया जाता था। भूमि कर ग्राम सभाओं द्वारा एकत्र किया जाता था और इसे केंद्रीय सरकार को पहुंचाना ग्राम सभा का दायित्व था। भूमि कर निश्चित करने के लिए राजराज प्रथम और कुलोतुंग प्रथम ने भूमि की नापजोख करवाई। अकाल या बाढ़ की सूरत में भूमि कर माफ कर दिया जाता था। चोल शासन के अंतर्गत समय समय पर भूमि का वर्गीकरण होता था और उसके अनुसार नए सिरे से भूमि कर निर्धारित किया जाता था। भूमि कर के अलावा राज्य अन्य व्यवसायियों और शिल्पियों से भी कर वसूल करता था। स्थल मार्गों तथा जल मार्गों पर चुंगी वसूल की जाती थी। खानों, वनों इत्यादि से भी राज्य को पर्याप्त आय होती थी। कुछ विद्वानों के अनुसार इन सब करों की संख्या और मात्रा अधिक थी और लोगों को ये कर कष्टदायक लगते थे। राज्य इन करों को कठोरता के साथ वसूल करता था। कर न देने वालों की भूमि व संपत्ति जब्त कर ली जाती थी। कुलोतुंग प्रथम ने कर व्यवस्था में सुधार करते हुए बहुत से करों को समाप्त कर दिया था। संभवतः इसी कारण उसे सुंगतवित्त की उपाधि धारण की थी। चोल प्रशासन अपनी आय का एक बहुत बड़ा भाग सेना, नौसेना और नौकरशाही पर व्यय करता था। सार्वजनिक निर्माण कार्यों, सड़कों, बांधों तथा नहरों, मंदिरों आदि पर भी काफी व्यय किया जाता था। इसके अतिरिक्त बहुत से साधन, दान, यज्ञों, महोत्सव इत्यादि के ऊपर व्यय होता था। राजकीय आय का एक भाग राज परिवार के सदस्यों के भरण पोषण पर व्यय हो जाता था। आर्थिक जीवन का मुख्य आधार कृषि था। राज्य की आय का मुख्य आधार भी भूमि कर था। जनसंख्या का अधिकांश भाग गाँव में निवास करता था और उनकी जीविका का मुख्य साधन कृषि था। उस युग में भी किसान अपनी कृषि भूमि का स्वामित्व होता था और समाज में कृषि भूमि का स्वामी होना सम्मान की बात समझी जाती थी। इसीलिए प्रत्येक व्यक्ति की, चाहे उसका व्यवसाय कुछ भी रहा हो, यह कामना रहती थी कि वह कुछ न कुछ भूमि का स्वामी अवश्य रहे।
भूमि पर व्यक्तियों और समुदायों का अधिकार रहता था। कृषि की उन्नति के लिए चोल प्रशासन हमेशा प्रयत्नशील रहता था। कावरी, कावेरी नदी से अनेक नहरें निकाली गई थी। कार्यकाल के समय में कावेरी नदी पर एक बाँध का निर्माण करवाया गया था। इसके अलावा चोल शासकों ने बड़े बड़े जलाशयों का निर्माण भी करवाया और वहाँ से नहरें निकलवा के खेतों तक पहुँचाया गया। ग्राम सभाएँ भी इन कामों के प्रति जागरूक थी। उनका एक मुख्य कर्तव्य ग्राम के तालाबों तथा सिंचाई के अन्य साधनों की देखभाल करना था। इससे स्पष्ट है कि चोल के समय में प्रशासन तथा प्रजा दोनों ही कृषि की उन्नति के लिए प्रयत्नशील थे। राज्य की ओर से समय समय पर भूमि का माप तथा वर्गीकरण कराया जाता था। यद्यपि अकाल, बाढ़ आदि प्राकृतिक आपदाओं के समय राज्य किसानों की सहायता के लिए सचेष्ट रहता था, फिर भी इन आपदाओं के समय प्रजा को काफ़ी कष्ट उठाने पड़ते थे। तत्कालीन साक्ष्यों से पता चलता है कि अनावृष्टि के कारण कई बार लोगों को अकाल का सामना करना पड़ता था। ऐसे अवसरों पर राज्य किसानों का भूमिकर माफ़ कर देती थी और उन्हें अन्य प्रकार से भी राहत पहुँचाने का प्रयास किया जाता था। कृषि कर्म के साथ साथ पशुपालन भी व्यवसाय की उन्नत दशा में था। पशुपालन का व्यवसाय करने वालों को मंचादि कहा जाता था और उन लोगों ने अपने आप को एक व्यवसायिक वर्ग में संगठित कर लिया था। चोल साम्राज्य की सामाजिक व्यवस्था। सामाजिक संगठन का आधार जाति था। प्रत्येक जाति व्यवस्था के आधार पर बनी थी और उसका आधार जन्म था। अपने व्यवसायिक हितों की रक्षा के लिए उसने अपने संगठन बना रखे थे। इन जातियों में भी अनेक उपशाखाएँ थी। अंतरजातीय विवाहों के कारण मिश्रित जातियों की संख्या में भी वृद्धि होती जा रही थी। जातीय आधार पर नगरों में मोहल्लों का संगठन होना प्रारंभ हो गया था। यह विशेषता तत्कालीन ब्राह्मणों में अधिक दृष्टिगत होती थी। उनके अपने अलग अलग मोहल्ले होने लगे थे, परंतु ब्राह्मणों अब्राह्मणों के बीच में किसी प्रकार का विरोध या ईर्ष्या का भाव नहीं था, जैसा कि हम देख, आज देखने में आता है। उस समय सामाजिक मेल मिलाप था, संतोष का भाव था, इसमें वर्ग हित के लिए बेरहमी से काम करने का भाव नहीं था। समाज में हर वर्ग का स्थान और उनके कर्तव्य मुख्य रूप से प्राचीन प्रथा के आधार पर निर्धारित थे, तथापि इन परिस्थितियों में धीरे धीरे अदृश्य रूप से इनमें परिवर्तन होते रहते थे। स्त्रियों के सामाजिक जीवन और उनके क्रियाकलापों पर कोई प्रतिबंध नहीं था, तथापि सचरित्रता उनका भूषण माना जाता था। अभिलेखों में उच्च वर्ग की स्त्रियों को स्वाधिकार व संपत्ति का उपयोग करने, करते पाए जाते थे। वे अपनी इच्छानुसार इसका हस्तांतरण भी कर सकती थी। राजवंशी महिलाएँ राजाओं की नीतियों को प्रभावित करने की क्षमता भी रखती थी। यद्यपि राजाओं और सामंतों की एक से अधिक पत्नियाँ होती थी, किंतु आमतौर पर लोगों की एक पत्नी भी होती थी। समाज का यह नियम था। अभिलेखों में सती की घटनाओं का यदाकदा उल्लेख मिलता है, किंतु ये उल्लेख इतने कम हैं कि इनके आधार पर यही कहा जा सकता है कि तमिल प्रदेश में सती का आम रिवाज नहीं था। चोल समाज में गणिकाओं का भी महत्व रहा है। यह प्राय संगीत और नृत्य दोनों में पटु होती थी और धार्मिक उत्सवों में सार्वजनिक मंच पर आती थी। इनकी सामाजिक प्रतिष्ठा का अनुमान उन अनेक अभिलेखों से होता है जिनमें इनके द्वारा सामाजिक कार्यों के लिए दिए गए प्रभुत्व दानों का उल्लेख है और जिनमें स्थानीय अधिकारियों तथा उनकी समाज सेवा की भावनाओं की स्वीकृति मिलती है। समाज में दास प्रथा का भी प्रचलन था। मनुष्यों को उनकी इच्छा की परवाह किए बिना खरीदा और बेचा जा सकता था। कभी लोग स्वेच्छा से भी दास बनते थे, ऐसा धार्मिक भावना से किया जाता था। गरीबी के कारण दास बनने के भी उदाहरण मिलते हैं। अकाल के समय मृत्यु से बचने के लिए लोग अनाथ अपने बच्चों को बेच देते थे। चोल शासन में उद्योग और व्यापार के क्षेत्र में पर्याप्त प्रगति हुई। उस समय चोल साम्राज्य के विभिन्न भागों में व्यापारियों और यात्राओं और व्यापार संघों के सुसंगठित होने के प्रचुर परिणाम मिलते हैं, जिनसे पता चलता है कि देश के भीतर अनेक वस्तुओं का खूब व्यापार होता था। चोल साम्राज्य का विस्तार हो जाने पर एक शक्तिशाली केंद्रीय प्रशासन का उदय हुआ, जिसने एक बहुत बड़े भूभाग में कई पीढ़ियों तक शांति एवं व्यवस्था को बनाए रखा। इससे औद्योगिक कला को प्रचुर मात्रा में प्रोत्साहन एवं सुविधा मिली। धातु उद्योग और जौहरी की कला में बड़ी दक्षता प्राप्त हुई। अभिलेखों में तंजोर के मंदिरों की प्रतिमाओं और बर्तनों के विस्तृत विवरण मिलते हैं, जो इस बात के प्रमाण हैं कि चोल काल के कारीगरों ने विभिन्न धातुओं को गलाकर सुंदर मूर्तियाँ ढालने में कितनी कुशलता प्राप्त कर ली थी। इस प्रकार के कार्यों में चांदी, सोना, तांबा, कांसा और पीतल का अधिक प्रयोग किया जाता था। सोने और चांदी का प्रयोग आभूषणों के लिए किया जाता था और आभूषणों में रत्न और मोती लगाए जाते थे। जौहरियों की कला अपनी पराकाष्ठा पर पहुँच चुकी थी।
समुद्री पानी से नमक बनाने का कार्य शासन की निगरानी और नियंत्रण में होता था। कई उद्योगों को राज्य तथा बड़े मंदिरों से मान्यता तथा संरक्षण प्राप्त था। कांचीपुरम के जुलाहों जुलाहों को राजा के वस्त्र बनाने का गौरव प्राप्त था तो कुछ अन्य जुलाहों को मंदिरों की आवश्यकता अनुसार वस्त्र बनाने का। इस काल में अंतर्देशीय व्यापार में परिवहन व्यवस्था की पर्याप्त जानकारी उपलब्ध नहीं है। दक्षिण भारत में नदियों के द्वारा माल लाने ले जाने की गुंजाइश कम हो रही थी। चोल साम्राज्य के सभी भागों में सड़कें होने का उल्लेख मिलता है। व्यापारियों के बड़े शक्तिशाली निगम होते थे। नाना देश तेषुतरेंते एबुरेंज का स्थान इन निगमों में सबसे प्रतिष्ठित था। इस लंबे नाम के दो अर्थ हैं। पहला अर्थ है सभी देशों के हज़ार दिशाओं में पाँच सौ और दूसरे अर्थ है सभी देशों की दिशाओं में एक हज़ार और पाँच सौ। इन निगमों का विदेशों में भी व्यापार होता था। इसके सदस्य वासुदेव कंदिल और मूल भद्र वंश के थे। ये चेर, पांडे, मल्ले, मगध, कौशल, सौराष्ट्र, धानुष्ट, कुरुब, लाल, नेपाल, लंका आदि देशों की यात्राएँ करते थे। उच्च कोटि के हाथियों की अच्छी नस्ल के घोड़े, नाना प्रकार के रत्न, मसालों, सुगंधित द्रव्यों, औषधियों और वस्त्रों का व्यापार करते थे। वे प्राय गधों, बैलों, भैंसों पर सामान ले जाते थे। सुरक्षा की दृष्टि से इस निगम की अपनी पैदल सेना की टुकड़ी थी। राजनीतिक सीमाओं के कारण व्यापारियों के कारोबार में कोई बाधा नहीं आती थी। वे जहाँ जाते थे, उनका सम्मान होता था, उन्हें विशेष सुविधाएँ दी जाती थी। व्यापारियों के स्थानीय संगठन भी थे, जिन्हें नगरम कहते थे। ऐसे संगठन बड़े बड़े नगरों में थे। इस काल में सीमा शुल्क और चुंगी के बारे में अधिक विवरण नहीं मिलता है। इन शुल्कों को सुगम कहा जाता था। सुगम की व्याख्या में कहा गया है कि जहाज़ों और व्यापारियों से जो सामान समुद्र पार या देश के भीतर से आता था, सुगम में शामिल था। कर्ज के लिए हुंडियों का आम रिवाज था। ऋण पर ब्याज की दरों में भिन्नता के बहुत प्रमाण मिलते हैं। व्यापारियों को अपने कारोबार के सिलसिले में बड़े पैमाने पर ऋण लेने और देने पड़ते थे। आज के व्याख्यान में इतना ही।